हेलो दोस्तों मेरा नाम है प्रोजो तो आज का वीडियो ना ही कोमेडी वीडियो है और ना ही कोई व्लोग है आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं तरोटकी जिसका नाम जैरी है हम सब को पता है कि जैरी ने अपने ओनर को खो दिया है मैं जैरी का दुख समझ सकता हूँ क्योंकि मैं भी अपने ओनर को छोड़ के यहां पर आया था जब मैं सेवन मंत का था तो मैंने सोचा कि मेरी ओनर मुझे कुमाने ले जा रहे हैं पर मुनमुनों ने मुझे दूसरे के पांस बेज दिया जब मैं आटो में बैठा था तो मैंने अपने मालिक को पलट पलट के देखा मुझे यह नहीं पता था कि मैं अब उनसे दुबारा नहीं मिल पाऊंगा और मैं एक रात गोलु भाया के साथ दिल्ली में रुका था और मैंने सोचा कि मैं सुबह घार चला जा मेरे मालिक मुझे क्यों नहीं दिख रहे हम लोग बॉल तो नहीं पाते लेकिन हम लोग अपने मालिक से बहुत प्यार करते हैं क्योंकि हमारे उनके सिवह और कोई होता भी तो नहीं है मैं साथ महीने तक जिस घर में रहा था वो घर मेरा छूट चुगा था मुझे पता नहीं था कि मैं कहा जा रहा हूँ मैं तो बस चलता चला जा रहा था ट्रेन से अब मैं नए घर में आ चुका था मेरे लिए सब को समझना बहुत मुश्किल था मैं समझ यह था कि अब मुझे इसी घर में रहना है क्योंकि मैं बहुत दूर आ चुका था और यहां आके मुझे इतना प्यार मिला कि मैं दो तीक दिन में सब को भूलने लहा था हम्मी का, पापा का, भाईया का और मेरे बेहनों का मुझे नहीं पता था कि मेरे किश्मत इतनी अच्छी निज लगी यहां पे मुझे सब लोग बच्चे की तरह प्यार करते हैं और मैं बहुत बहुत खोश हूँ विचारे चेरी को तो पता भी नहीं है कि अब उसके मालिक उसे नहीं मिलेंगे जैरी तो अभी भी सूरज भाईया का इंतिजार करता है और चाब उसे सूरज भाईया की याद आती है तो वो उनका चूदा लेके बैठ जाता है मेरे पापा तो बस तिन बार के लिए जाते है और मैं उन्हें बहुत मिश करता हूँ तो जब मुझे पापा की याद आती है तो मैं पापा के पैंट उठा के बैठ जाता हूँ तो दोस्तो यही कानी है जो मैंने आपको बता दी है मैं अपने मम्मी पापा और सबसे बहुत प्यार करता हूँ अगर वीडियो पसंद आया हो तो मेवे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा सब्सक्राइब के पास वाली घंटी को दोमाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और कमेंट करके जरूर पताएगा कि वीडियो के सरलोगा बाइबाइ लव्यो अल आड़ मार्प्स्टाइब मेंटी कि वीडियो अल आड़ कि वीडियो अल आड़ अल झाल झाल